चलिए आज हम आपको बताते हैं जो हमारी जीवन शैली है। बेटा थोड़ा थोड़ा डालना। जीवन शैली है, उससे हमें घुटनों में ग्रीस कम हो जाती है और घुटनों में कट-कट की आवाज़ आती रहती है। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि ये जो आपका घुटने का ये हमारा एक मॉडल है, हमारे घुटने की भी संरचना ऐसी ही है। तो जो भी हम एक्सरसाइज करेंगे या कुछ भी करेंगे तो उससे हमें क्या होगा, घुटनों की जो हमारी ग्रीस है वो प्रॉपर तरीके से वर्क करेगी और हमारे घुटनों में जो दर्द होगा या घुटनों में टक टक करके कोई आवाज़ आएगी तो वो सब ठीक हो जाएगा। जो भी हमारी मांसपेशियां सिकुड़ गई हैं वो भी अच्छे से वर्क करने लगेंगी। आइए हम आपको बताते हैं कि इसको ठीक रखने के क्या उपाय हैं और किस तरीके से हम अपने घुटनों को सही रख सकते हैं जिससे हमें चलने में, उठने बैठने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो आइए हम आपको बताने वाले हैं कि हमारे घुटने सुचारू रूप से किस तरीके से कार्य करेंगे। आइए चलिए हम आपको बता रहे हैं। आइए आइए लेटिए। तो ये हमारे पेशेंट हैं, इनको घुटनों में प्रॉब्लम कहाँ ज़्यादा है अभी हम बताते हैं। बेटा पैर मोड़ो, खोलो, हाँ जी। तो क्या होता है इस तरीके से मोड़ने और करने में हमें अंदाज़ा हो जाता है कि किस घुटने में ज़्यादा डेफिशिएंसी है, किस में ज़्यादा फ़र्क आ रहा है। कई बार घुटना अटक रहा होता है तो भी हम बता देते हैं, हम बिना एक्सरे कराए ही आपको बता देते हैं कि आपको किस घुटने में ज़्यादा दर्द है या कौन सा घुटना ज़्यादा अटक रहा है। तो इसमें क्या करना है, हमें घुटनों को अपने को ठीक रखने के लिए सबसे पहले हम घुटनों पे एक हमारा स्पेशल जेल है जिसका प्रयोग हम करने वाले हैं। तो ये देखिए, ये एक जेल है और घुटनों की मसाज एक अलग तरीके से होती है, अभी हम बता रहे हैं। देखिए ये जेल फॉर्म है, ये किसी तरीके का हमारा ऑयल नहीं है, ये प्रॉपर एक जेल है जो हम घुटनों के लिए अपना यूज़ करते हैं। और ये घुटने जो हैं हमारे अच्छे से कार्य करेंगे। तो ये देखिए, सबसे पहले इस जेल को हमें क्लॉकवाइज कर लेना है और इसकी मसाज हमें किस तरीके से देनी है, ये देखिए, एक हाथ ऐसे एक ऐसे, और इसको धीरे धीरे से हम करेंगे, इस तरीके से मसाज देंगे अपने घुटनों को। और फिर इसी का ये दूसरी साइड है, इसको हम 10 से 12 बार इस तरीके से मसाज देंगे। होता क्या है, ये जो घुटने के ऊपर हम साधारण लैंग्वेज में आपको बता रहे हैं, जो ये घुटनों के ऊपर कटोरी होती है, ये जब भी स्टिफ हो जाएगी, जब भी ये कहीं अटकेगी, तो ये हम चलने में या कुछ होने में हमें दिक्कत होगा। आप इधर दिखाइए, ये जो घुटने के ऊपर ये कटोरी होती है, ये जितनी स्मूथ होगी, देखिए पैर मोड़ते हैं और खोलते हैं, ये मोड़ना खोलना, ये जो हमारे पैरों के ऊपर ये कटोरी है, ये जितनी स्मूथ रहेगी उतना ही हमें चलने में आराम रहेगा, उठने बैठने में। जब भी ये कटोरी टाइट हो जाएगी जब भी आपको प्रॉब्लम आएगी। तो इसकी मसाज का तरीका यही है। मसाज कैसे करनी है, इस तरीके से क्रॉस में, ठीक है। एक हाथ हम ऐसे रखेंगे, एक ऐसे, दस से बारह बार, पंद्रह बार भी हम करेंगे और इसको इस तरीके से मसाज देंगे। उसके बाद साइड चेंज करके हम इसको पंद्रह से बीस बार इस तरीके से करें, ऊपर लाइए, उसको हम इस तरीके से ये मसाज देंगे। ये हमारा पंद्रह बार के करीब हो जाएगा। फिर हम हाथ ऐसे रखेंगे, अपना कैप बनाएंगे और इसको ऐसे रोटेट करेंगे, इस तरीके से रोटेट करेंगे। ये भी हम दस से बारह बार करेंगे रोटेशन। इससे क्या होगा, ये जो हमारे घुटने की कटोरी है धीरे धीरे स्मूथ होएगी और इसको इन बिटवीन हम ऐसे मूवमेंट करके देखेंगे, ये ऐसे इस तरीके से, या हल्का सा पैर ऐसे मोड़ के हम ऐसे करके ये कटोरी को देखेंगे। ये जितना अच्छे से मूवमेंट देगी आपकी कटोरी, उतने अच्छे से ही हमारे घुटने वर्क करेंगे। देखिए इनका बहुत अच्छे से, ये देखिए मैं हिलाते हुए भी दिखा रही हूँ, ये देखिए ये इनकी कटोरी अच्छे से मूव करेगी। ये देखिए ये एक नेचुरल प्रोसेस है। ये देखिए कटोरी की मूवमेंट देखिए इनकी, ये देखिए, तो इसमें ये वर्क बहुत अच्छे से होगा। ये देखिए घुटने हमारा सक्रिय रूप से कार्य करेंगे, उठने बैठने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इसके लिए हम आगे आपको कुछ योगिक क्रियाएं बता रहे हैं, कुछ आसन बताएंगे जो आप करते रहेंगे। जब भी आपके पैरों में दर्द हो, पैर मोड़िए, पैरों तक लाइए, यहाँ तक लाइए, चेस्ट तक, और दोनों हाथ से होल्ड करिए। ये थोड़ी देर ऐसे रुकेंगे, टेन तक काउंट करेंगे, फिर पैर लंबे कर देंगे, ठीक है। ये भी दस से बारह बार करना है। और दूसरा हमें क्या करना है, हमें ये दूसरे पैर से भी सेम प्रक्रिया करनी है। इस तरीके से मोड़ेंगे, टेन काउंट करेंगे और उसके बाद हम अपना एक्सरसाइज ये करेंगे दस से बारह बार। इसके बाद क्या है, जो हमारी नस नाड़ियाँ हैं पूरे पैर में ही चलती हैं, तो ये पैरों के लिए हम कुछ सूक्ष्म क्रियाएं हैं। पहले हमें ये उंगलियां हिलानी है ऐसे करके, ये फर्स्ट क्रिया रहेगी। दूसरी प्रक्रिया क्या रहेगी, पैर बाहर की ओर स्ट्रेच करेंगे, टेन काउंट, उसके बाद अंदर की साइड करेंगे, घुटने नहीं उठाने, अंदर की साइड स्ट्रेच करेंगे, टेन काउंट। इस तरीके से फिर हम पैर मोड़ेंगे। बेटा जैसे छोटे बच्चे पैर नहीं ऐसे करते, करो करो, हाँ, इस तरीके से हम पैरों को करेंगे। जमीन तक थपकी लाओ, हाँ, ऐसे बेड पे है तो बेड पे, ये एक्सरसाइज जरूरी नहीं है आप जमीन पे ही करें, आप बेड पे भी कर सकते हैं। उठ के बैठ जाइए। अब नेक्स्ट एक्सरसाइज क्या है, इस पेपर को दोनों पैरों से पकड़िए, ग्रिप बनाइए, ग्रिप अच्छे से बन जाए, पैर ऊपर करिए, यस, नीचे करिए। हमें कोशिश ये करनी है कि ये पेपर ना गिरे। इससे क्या होगा, हमारे घुटने अच्छे से वर्क करेंगे, ग्रीस बनने लगेगी अपने आप, और जो इसकी कटोरी है घुटनों की वो अच्छे से स्मूथ हो जाएगी। तो हम इस तरीके से क्रियाएं करते रहेंगे अपने पैरों की, और हमारे जो घुटनों में दर्द आता है, जो भी स्टिफनेस आती है इवन पूरे पैर में, वो सभी से हम निजात पा सकेंगे। और इसके अलावा ये हमारे कुछ अपने बनाए हुए तेल हैं, ये देखिए। तो इसमें क्या है, कुछ हम बोन्स के लिए यूज़ करते हैं जिनको अर्थराइटिस, रूमो अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, और कुछ को हम मस्कुलर पेन के लिए यूज़ करते हैं, जैसे किसी को मांसपेशियों में खिंचाव या दर्द आया है। और ये सभी तेल हम अपने आप ही बनाते हैं, हमारी अपनी जड़ी बूटियां हैं जिनसे हमें ये तेल बनाते हैं। तो मैं सुनीता शर्मा नेचुरोपैथ, मुझसे मिलने के लिए जुड़े रहिए karnalplus से। हमारा क्लिनिक है विकासपुरी में।